सभी साथियों को जय हिंद। मैं आपका साथी Dr. Ashok sharma एक बार फिर से आप सभी विनर्स का Winners World के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। आज का ये सेशन और इस सेशन में हम लोग के Mulk Raj Anand के Major Characters पे चर्चा करेंगे, उनके जो बहुत इंपॉर्टेंट नॉवेल्स हैं उनकी चर्चा करेंगे और उन नॉवेल्स के जो Major Characters हैं उनकी चर्चा करेंगे, उनके जो प्रोटेगनिस्ट हैं, प्रोटेगनिस्ट का मतलब मेन कैरेक्टर जो हीरो हैं उनकी चर्चा करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। RPSC Second Grade में Mulk Raj Anand प्रिस्क्राइब्ड हैं, वहां से क्वेश्चन आता ही आता है और भी UP TGT PGT में भी यहां से क्वेश्चन आते हैं। अभी EMRS की भर्ती निकली हुई है, वहां भी इंडियन राइटिंग में Mulk Raj Anand प्रिस्क्राइब्ड हैं, उनके सिलेबस में है, तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। चलो शुरू करते हैं आज का ये सेशन। सबसे पहले देखिएगा, दो तीन चीजें मैं आप लोगों को समझा देता हूं कि Mulk Raj Anand, जब इंडियन राइटिंग इन इंग्लिश की बात आती है तो Mulk Raj Anand का नाम बहुत ऊपर लिया जाता है। Mulk Raj Anand ने उन लोगों के लिए लिखा जो पददलित थे, जो पिछड़े थे, समाज के निम्न स्तर से आते थे, उन लोगों को आवाज देने का काम किया। ऐसा कहा जाता है, ऐसा माना जाता है कि Mulk Raj Anand ने वॉइसलेस को वॉइस दी, यानी वे लोग जिनके पास आवाज नहीं थी, जो अपनी बात कह नहीं पाते थे, जो बिल्कुल दबे कुचले लोग थे, उनको Mulk Raj Anand ने आवाज देने का काम किया है। Mulk Raj Anand पहले नॉवेलिस्ट माने जाते हैं जिनके प्रोटेगनिस्ट जो हैं वो सामान्य आदमी हैं, जिनके प्रोटेगनिस्ट बिल्कुल पदलित आदमी हैं, जिनके प्रोटेगनिस्ट वो हैं जो वंचित वर्ग से आते हैं, जो अछूत समाज से आते हैं। इन प्रकार के लोगों को, गरीब किसान को, पदलित इंसान को, समाज की निम्न स्तर के लोगों को Mulk Raj Anand ने अपने नॉवल का हीरो बनाने का काम किया। तो यही बात हम आज पढ़ने वाले हैं। देखिएगा, Mulk Raj Anand is perhaps the best first Indian novelist. Mulk Raj Anand को पहला इंडियन नॉवलिस्ट माना जाता है। किस बात के लिए? जो मैंने अभी आपको समझाया, किस बात के लिए पहला माना जाता है?
Who gave voice to the voiceless, जिन्होंने क्या किया, उनको आवाज दी जिनके पास आवाज नहीं थी। क्या मतलब हुआ? वे लोग जो अपनी बात नहीं कह पा रहे थे, वे लोग की जो अपने अधिकारों के बारे में नहीं बोल पा रहे थे, Mulk Raj Anand ने उन लोगों के बारे में लिखा, इसीलिए उनको the champion of downtrodden कहा जाता है। देखिएगा, by making the ordinary and unprivileged people heroes of his novels. Mulk Raj Anand के जो आपको हीरोज मिलेंगे वे वे लोग मिलेंगे जो समाज के निम्न स्तर से आते हैं, अनप्रिविलेज्ड लोग हैं, उनको Mulk Raj Anand ने अपने नॉवेल्स का हीरो बनाया है। ऐसा या तो रविंद्रनाथ टैगोर ने किया, शरत चंद्र ने किया, उन लोगों की परंपरा को Mulk Raj Anand ने क्या किया, आगे बढ़ाया है। आनंद वन साहित्य अकेडमी अवार्ड, ये बात हमने यहां इसलिए जोड़ी कि जिन जिन लोगों को साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला हुआ है वहां से अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए ये बात हमने लिख दी कि उनको साहित्य अकेडमी अवार्ड 1971 में मिला। कौन से नॉवल के लिए मिला? मॉर्निंग फेस के लिए मिला। क्लियर है भाई बात? यहां तक चीजें आपके बिल्कुल समझ आ जानी चाहिए। उसके बाद देखिएगा उनके जो Major Characters हैं, जैसे भाखा है, मुनो है, गंगू है, नूर है, ठीक है, ये सारे जो characters हैं ये वे characters हैं जिनको Mulk Raj Anand ने वास्तव में देखा था, जिनको Mulk Raj Anand ने समाज में देखा था, महसूस किया था। इसीलिए Mulk Raj Anand के बारे में एक बात कही जाती है कि रियलिज्म, क्या कहा जाता है भाई? वे रियलिज्म की थ्योरी फॉलो करते हैं, यानी जैसा उन्होंने देखा वैसा ही उन्होंने लिखा। एक बात और आपने कई बार सुनी होगी, art for art sake, art for, इसको समझना क्या है, आर्ट फॉर आर्ट सेक, कला केवल कला के लिए, कला केवल कला के लिए, ठीक है। जब आप प्री रेफेलाइट ब्रदरहुड पढ़ेंगे, प्री रेफेलाइट को पढ़ेंगे, तो वहां आपको ये, पढ़ने को मिलता है कि आर्ट फॉर आर्ट सेक, यानी कला को केवल कला के लिए लिखा जाए, उसका और अन्य कोई उद्देश्य नहीं होता है। जबकि Mulk Raj Anand ये कहते थे कि art for life sake, art for life sake, किसके लिए? कला का प्रयोग जिंदगी के लिए किया जाना चाहिए। कला का प्रयोग जो है वो जीवन के इंप्रूवमेंट के लिए किया जाना चाहिए, जीवन के लोगों का जो जीवन है उसमें सुधार के लिए किया जाना चाहिए। इसलिए Mulk Raj Anand जो भी लिखते हैं वे उन लोगों के बारे में लिखते हैं जिनमें सुधार किया जाना चाहिए, समाज का वो हिस्सा जिसको ऊपर उठाना चाहिए, जिसको विकसित किया जाना चाहिए, जिसकी बात को सुना जाना चाहिए, उन लोगों के बारे में Mulk Raj Anand ने लिखा। अब अपन इसमें देखते हैं कि उनके कौन-कौन से Major Novels हैं और फिर उनके कौन-कौन से Characters हैं। बहुत शानदार क्लास ये है, यहां से आप कोई भी एग्जाम देंगे तो बड़ी संभावना है कि आपको वहां से क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा। यहां से देखो हमने कैसे तैयार किया इसको। पहला देखिएगा, इसमें एक साइड में हमने लिखा प्रोटेगनिस्ट। प्रोटेगनिस्ट का मतलब समझ गए आप लोग? प्रोटेगनिस्ट का मतलब होता है मेन कैरेक्टर, मुख्य चरित्र, जिसको आप हीरो भी कह सकते हैं। और इस साइड में हमने लिखा नोवेल, यानी पहला देखिएगा मुनो नाम का जो कैरेक्टर है, मुनो नाम का जो प्रोटेगनिस्ट है वो Mulk Raj Anand के कौन से नॉवेल में है, तो वो उनके नॉवेल कुली में है। अब क्वेश्चन कैसे भी घुमा फिरा के पूछे कोई फर्क नहीं पड़ता है, आपको याद ये रखना है कि नॉवेल क्या है, कुली है, और उसका जो प्रोटेगनिस्ट है वो कौन है, मुनो है। अब ये मुनो क्या है इस पे हम थोड़ी बाद में चर्चा करेंगे, इसको भी डिटेल से समझाएंगे। उसके बाद देखिएगा ये गंगू, दूसरा जो कैरेक्टर है वो कौन है, गंगू। ये कौन से में है, Two Leaves and a Bud, ये उनका एक और नॉवेल है। आपको नॉवेल और उनके Characters को ठीक तरीके से तैयार कर लेना चाहिए, वहां से क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा आपसे। तीसरा देखिएगा, ये इस बार RPSC Second Grade में पूछा गया था, कौन सा, बाखा। ये जो कैरेक्टर है ये उनके अनटचेबल में है, बहुत ही शानदार कैरेक्टर है और बहुत ही मार्मिक कहानी है अनटचेबल की। कभी मौका मिलेगा तो मैं इसकी समरी आप लोगों को समझाऊंगा, समरी आपको बताऊंगा। अभी आप इतना ध्यान रखें कि अनटचेबल नॉवल का जो प्रोटेगनिस्ट है वो कौन है, बाखा है। क्लियर अभी? उसके बाद में गौरी, बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर। यहां आपको एक बात और याद रखनी है, गौरी जो है वो उनका नॉवल है yes the old woman and the cow, ठीक है। ये गौरी नॉवल नाम से भी है, इसको नॉवेल के नाम भी क्या है, गौरी है। ये चाहे आप गौरी कह दें या फिर इसको इस नाम से भी कहा जाता है, the old woman and the cow. ये Mulk Raj Anand का इकलौता नॉवेल है जिसकी प्रोटेगनिस्ट महिला है। इस प्रकार का क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि name the novel of Mulk Raj Anand having a women protagonist. आपको उस नॉवेल का नाम बताना है Mulk Raj Anand का जिसकी प्रोटेगनिस्ट जो है वो महिला है। एकमात्र नॉवल है कौन सा? या तो आपको गोरी ऑप्शन में मिलेगा या फिर क्या मिलेगा, the old woman and the cow. और इसका जो प्रोटेगनिस्ट वो कौन है? गोरी ही है। अब गोरी क्या है आगे हम इसको डिटेल भी करेंगे। तीसरा देखिएगा, लाल सिंह। Mulk Raj Anand ने एक ट्रियोलॉजी लिखी। ट्रियोलॉजी का मतलब तीन नॉवल का एक समूह जो है जिसको ट्रियोलॉजी कहा गया है, उसमें कौन कौन से हैं? क्वेश्चन देखिएगा कैसे पूछ सकते हैं आपसे। कई बार क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि which one of the following is not a part of Anand trilogy. इनमें से कौन सा आनंद की ट्रियोलॉजी का हिस्सा नहीं है? टू आंसर दिस क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का जवाब देने के लिए आपको उन तीनों नॉवेल्स के बारे में पता होना चाहिए, तभी तो आप बता पाएंगे कि ये है और ये नहीं है। तो पहला कौन सा? विलेज, नाम याद रखने पड़ेंगे आपको। दूसरा अक्रॉस द ब्लैक वाटर, और तीसरा the sword and the sickle. ये तीन नॉवल हैं। इन तीनों नॉवेल्स में किसकी कहानी है? इन तीनों नॉवेल्स में लाल सिंह की कहानी है। किसकी कहानी है बेटा? लाल सिंह की कहानी है। तो इसका जो प्रोटेगनिस्ट है वो कौन है? लाल सिंह है। उसके बाद देखिएगा, ये बहुत शानदार भाई, मकबूल <clears throat> शेरवानी, ये the death of a hero, ये नॉवल है। माना जाता है कि Mulk Raj Anand का सबसे शानदार अचीवमेंट कुछ है तो वो ये नॉवल है। ये सच्ची घटना पे आधारित है और ये पोइट थे जिनको कश्मीर में इनके कत्ल कर दिया गया था, किनका? मकबूल शेरवानी का। तो ये इसके प्रोटेगनिस्ट हैं। तो ये कुछ बातें मैंने आप लोगों को बताई। अब और इनको डिटेल से समझने की कोशिश करते हैं एक एक नॉवेल को। जिन जिन नॉवेल्स की हमने चर्चा की है उनको और समझने का प्रयास करते हैं, उनमें और कौन कौन से characters हैं ये भी जानने का प्रयास करते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है, मैं एक बार फिर कह रहा हूं कि बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। इस क्लास में बोला गया एक एक शब्द आपको ठीक तरीके से प्रिपेयर कर लेना चाहिए, ठीक तरीके से तैयार कर लेना चाहिए। अक्सर यहां से इस प्रकार के कंटेंट से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा ही जाता है। देखिएगा, पहला, पहला क्या है? कुली। कुली के बारे में केवल उतनी बातें जो आपको जाननी है, ठीक है। कुली क्या है? Narrates the adventure of Muno. ये किसकी कहानी है भाई? कुली मुनो की कहानी है। अब पूछते ये हैं कि इसमें जो मुनो है वो क्या है, वो क्या है भाई? एन ऑर्फन हिल बॉय, एक अनाथ हिल बॉय है, एक अनाथ पहाड़ी बच्चा है। कौन? मुनो। कौन से नॉवल में बताओ भाई, कौन से में? कुली नॉवल में, ठीक है। उसके बाद देखिएगा, जब वो चौदह साल का था मुश्किल से, तभी से वो है, और वो किसके साथ रहता है? With his uncle. Uncle का क्या नाम है? Dayaram and his aunt Gujri. ये दो कैरेक्टर्स के नाम आपको और याद रख लेने हैं, ठीक है। अंकल का नाम क्या है? दयाराम। आंटी का नाम क्या है? ये भी लिखा हुआ है। और वो कहां रहता है? बिलासपुर का लड़का है, एक स्थान से दूसरे स्थान पे भटकता रहता है काम के लिए। ये उसकी कहानी है, ठीक है भाई। पहली कहानी ये हो गई। दूसरी देखिएगा, दूसरा जो हमने दिखा वो कौन है? गंगू। ये कौन से नॉवल में है? अभी जो ऊपर बताया एक बार रिवाइज करने की कोशिश कीजिएगा। मैंने हमेशा ये कोशिश की है कि चीजें आपको क्लास में ही क्लियर हो जाएं, क्लास में याद हो जाएं। ये देखिए गंगू कौन, नॉवल का नाम क्या है? Two leaves and a bud. Two leaves and a bud is a middle aged peasant, यानी ये एक किसान है। आपसे पूछेंगे कि गंगू क्या है तो आप बताएंगे वो एक फार्मर है, वो एक पीजेंट है। कहां रहता है? होशियारपुर में रहता है। कहां रहता है अभी? यहां रहता है, ठीक है। उसकी वाइफ का नाम क्या है? सजनी। उसकी डॉटर का नाम क्या है? लैला, लीला कह दो, ठीक है। आपसे पूछेंगे कि ये जो कैरेक्टर्स हैं ये कौन से राइटर के हैं। कई के बाद सीधा पूछ लेते हैं, बाखा, मुनो, ये किसके कैरेक्टर्स हैं। कई बार पूछ लेते हैं, जैसे ये पूछ लिया आपसे कौन सा, गंगू, सजनी, लेला, ठीक है। उसके बेटे का नाम है बुद्धू। तो ये कौन से नॉवल के हैं, तब आप बताएंगे कि कौन से हैं, two leaves and a bud के। समझ में आ गई बात? आपको एक अप्रोच देने की कोशिश कर रहा हूं मैं कि चीजें किस ढंग से याद करनी है, क्योंकि जब आप इनके नॉवेल्स को पढ़ेंगे तो बहुत बड़े-बड़े लंबे-लंबे नॉवेल्स हैं, आपको नहीं पढ़ने हैं। आपके काम की बातें कैसे निकाली जाएं, आपके जो काम का है उसको कैसे अलग किया जाए, यही तो एक टीचर की ड्यूटी है। अदरवाइज पूरा का पूरा नॉवेल तो आपके पास है ही, इंटरनेट से कहीं न कहीं देख ही लोगे, लेकिन क्या पढ़ना है और क्या छोड़ना है कैसे इस बात का पता करें, ये इंपॉर्टेंट बात है। बिकॉज ऑफ हिज, उसको बहुत ज्यादा डेट हो जाता है, कर्जा हो जाता है, तो वो क्या करता है, अपने स्थान को छोड़ के कहीं भी जाने को तैयार हो जाता है। और फिर कहां जाता है, वो आसाम जाता है, असम जाता है और वहां प्लांटेशन का जॉब करता है। RPSC Second Grade में इस बार पूछा गया था कि ये जो कैरेक्टर है गंगू, ये असम जाके किस प्रकार का काम करता है, तो ये प्लांटेशन का काम करता है, चाय के बागानों में वहां काम करता है। इस प्रकार की चीजें आप लोगों को तैयार करनी है, ठीक है। अभी उसके बाद देखिएगा तीसरा जो नॉवल हम चर्चा कर रहे थे वो कौन सा है, अनटचेबल। कौन सा नॉवल अभी? अनटचेबल है। ये क्या है, अनटचेबल में एक ही दिन की कहानी है पूरी, यानी अनटचेबल जो नॉवल है that depicts a single day, एक ही दिन को बताता है, किसकी जिंदगी के, वो बाखा की जिंदगी के। किसकी जिंदगी के भाई? A day in the life of Bakha. Bakha क्या होता है? एक स्वीपर होता है। देखो यहां लिखा हुआ है, जो लेटरिन साफ करने वाला होता है वो ये स्वीपर होता है। क्या है ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। उसके पिताजी का नाम क्या है? लाखा। बाखा के पिताजी का नाम क्या है? लाखा, ठीक है। उसके बाद में वो अनटचेबल होता ही है। इसकी कहानी आप पे ज्यादा पूरी डिटेल में पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, आपको कैरेक्टर्स का पता होना चाहिए और उसमें हीरो कौन है इसका पता होना चाहिए। ये एक दो कैरेक्टर इसमें और हैं। सोहिनी ये क्या है? बाखा की सिस्टर है। और चरत सिंह, ये देखिएगा चरत सिंह है, ये एक हॉकी प्लेयर है। ये बाखा को हॉकी गिफ्ट करता है। जब वो उसके घर पे लेटरिन साफ करने के लिए जाता है स्वीपर के रूप में, तब ये जो है कौन, चरत सिंह जो है ये उसको हॉकी गिफ्ट करता है। तो कई बार ये पूछा हुआ है कि उसको कौन सी चीज गिफ्ट की जाती है, चरत सिंह उसको क्या गिफ्ट करता है, तो एक हॉकी स्टिक गिफ्ट करता है, ठीक है। चरत सिंह क्या है? एक हॉकी प्लेयर है। चरत सिंह कौन से नॉवल में है? ये है, ठीक है। अनटचेबल में और कौन कौन से कैरेक्टर्स हैं? तो ये तीन चार कैरेक्टर्स हैं जिनको आपको याद रखना ही चाहिए। उसके बाद चलते हैं the old woman and the cow. इसका दूसरा नाम क्या है? गोरी। Mulk Raj Anand का इकलौता नॉवल जिसकी प्रोटैगनिस्ट कौन है? एक महिला है। देखिएगा, is a unique novel among Mulk Raj Anand work के as it is the only novel with a women protagonist, ठीक है। इसकी प्रोटैगनिस्ट कौन है भाई? महिला है, ये हम पहले ही जिक्र कर चुके हैं। इसमें कुछ और कैरेक्टर्स देखते हैं।
ये कैसी है? बहुत ही मीक, जेंटल, एकदम किसकी जैसी? गोट की जैसी, ठीक है, एकदम बिल्कुल एकदम कमजोर सी रहती है और सफर साइलेंटली, बिल्कुल परेशान। अपने गांव में नहीं देखते महिलाएं किस प्रकार से परिवार के सभी सदस्यों द्वारा पीड़ित होती हैं, वो इसमें बताया हुआ है। उसकी मदर इन लॉ, उसका नाम है केसरो, ठीक है, ये मदर इन लॉ का नाम है। उसके हस्बैंड सब परेशान करते हैं, उसका हस्बैंड का नाम क्या है? पांची नाम है। ये सारी है। फिर वो एक सिटी डॉक्टर से मिलती है और सिटी डॉक्टर उसको थोड़ा मोटिवेट करते हैं, समझाते हैं, तब वो सेल्फ डिपेंडेंट बनती है। ये किसकी कहानी है? ये गौरी की कहानी है। समझ में आई बात भाई? अब चलते हैं अपन, Mulk Raj Anand ने एक ट्रियोलॉजी लिखी, ट्रियोलॉजी ऑफ नॉवेल्स। कौन कौन से नॉवेल्स हैं उसमें याद हो गए होंगे, नहीं हो गए होंगे तो अभी याद कर लें यही। कौन कौन से? Village, across the black water and the sword and the sickle, ये हैं। इसमें कौन है? देखिएगा, लाल सिंह। इसका प्रोटैगनिस्ट कौन है अभी? लाल सिंह है। कब पब्लिश हुआ ये? ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पब्लिश हुआ, ठीक है। लाल सिंह भी किसके जैसा है? मुनो के जैसा, बाखा के जैसा है, लेकिन वो थोड़े से अच्छे परिवार से आता है और किसका बेटा है? निहाल सिंह का बेटा है, जो कि फार्मर है और कहां रहते हैं? पंजाब में रहते हैं, ठीक है। और अब जिस नॉवल की हम चर्चा कर रहे थे, मेरी नजर में जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो कौन सा है? The death of a hero. ये क्या है? शॉर्ट नॉवल है, जिसको क्या कहा गया है? Mulk Raj Anand की हाईएस्ट अचीवमेंट माना गया है। वो क्या है? True story of Maqbool Sherwani के crucifixion by the wild Pathan terrorist in Kashmir. Kashmir में टेररिस्ट द्वारा उनकी डेथ कर दी जाती है। ये एक सच्ची घटना पर आधारित है। तो ये था किसके बारे में? Mulk Raj Anand के बारे में, उनके Major Characters और उनके Major Novels. अब यदि आपको आज की क्लास ठीक लगी हो, आपको लगा हो कि वास्तव में बहुत शानदार कंटेंट आपको दिया गया है, तो आप निश्चित रूप से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और ये जो आज मैंने आपको बताया है, इसकी पीडीएफ मैं आप लोगों को अपने Telegram channel Dr. Ashok sharma English पर डाल दूंगा। तो यदि आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो निश्चित रूप से कर लें, वहां आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। जो candidate RPSC Second Grade, RPSC first grade का ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन करना चाह रहे हैं, वे कैंडिडेट्स प्ले स्टोर से Winners World एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें और वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की कोई जानकारी आप चाहें तो इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। स्क्रीन पर जो नंबर आपको दिख रहे हैं वहां आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, अपने साथियों के साथ जरूर साझा कीजिएगा। Thank you, thank you very much.